हेलो प्यारे बच्छो हाफ एल्ली को लेके बहुत टेंशन में आप तो यहां मेरे पास दो पेपर हैं बच्छो मैं आपको क्लास 11 और क्लास 12 दोनों का पैटर्न बताया तो अल्मॉस्स सेम है तो क्लास 12 की बात करें तो 70 मार्क्स और 11 का भी हाफ एल्ली सेवन जो है वो 70 मार्क्स का होगा जिसमें से अगर मैं 12 का बता दूँँ पहले आपको 25 मार्क्स का आपका वेरी स्मॉल क्वेश्चन एजर्स और एमसी क्यूस होंगे और लगभग 10 मार्क्स में आपके दो केस स्टडी प्रॉब्लम होंगे जिसमें आपको पैसेस दिया जाए तम आप इस पेपर को देख लेज़ा अगर आप इस पेपर को भी क्वेश्चन पोह समच जाए तो भी आपको बहुत हैप में जाएगी पेपर में यह और ऐसे बहुत सारे पेपर अपकी आप अबेड़ेबल हैं जिनने आप करके हर चेप्टर के में क्वेश्चन जो कम से क कर दिया जाहतर question paper इसी format पर होंगे थोड़ा बहुत variation हो सकता है section यह में 14 question है जो one marks इच है जिन में पहले definition based होंगे कुछ और फिर mcq होंगे address and reason होंगे फिर दो question case study के होंगे nine questions जो होंगे इसमें two marks के हो जाएंगे three question three marks के हो और three question five marks को जाएंगे बड़े derivations ठीक है कोई choice निया internal choice है ठीक है तो जैसे देखो section A है इसमें पांच question पहले definition type आ गए फिर objective ठीक है इसके बाद फिर यह case study आ गया यह oh sorry case study बोलना हूं एजर सनीजन आ गए वो देखिया आप एजर सनीजन आए उसके बाद section B में फिर दूसरा आगया case study दो पैरा आगया Newton second law of motion और दूसरा uniform motion इसके बाद ऐसी section C में अब two marks question शुरू हो गए और बेटा यह two marks question ऐसे ही बढ़ते जा रहे है section D में फिर three marks के question है इनमें आपके पास internal choice है उसके बाद फिर section E है जिसमें पाँच question करने आपको three तीन question करने five marks के इनमें internal choice दे रखी है ठीक है बेटा इस तरीके से पूरा पेपर आपका इस तरीके कही pattern का आपके स्कूल में आएगा और आप हमारे टेजस पैच परम बैच अगर जेए नीट के वीपिवाई और के वीपिवाई तो खेर केंसे लोगे है उलम्पियाड और की प्रिप्रेशन कर रहे हैं तो मेरे फिजिक्स के जो बैच है उनमें आप जॉइन कर सकते हैं परम बैच जॉइन झाल